Hello students, welcome to my channel home science exam master. अपने 2000 प्रश्नों की श्रृंखला में आज आगे बढ़ते हुए और आज का पहला प्रश्न है, पाइपिंग को काटा जाता है। जो पाइपिंग कपड़े में जो एज लाइन है उसको कवर करने के लिए जो प्रयोग करते हैं उसको हम लोग क्या कहते हैं, पाइपिंग के नाम से जानते हैं। तो उसको कैसा काटा जाता है, पचहत्तर डिग्री वेफ्ट पे, 120 डिग्री सेल्वेज से, 45 डिग्री वाप, वाप से या 45 डिग्री वेफ्ट से। ठीक है, तो जो ये है आपका वार्प और वेफ्ट हमारे क्या हो गए, ये ताने और बाने के धागे हो गए। ठीक है, तो उसको किस तरह से हम काटते हैं, तो इसको हम 45 डिग्री वार्प से काटते हैं। बिल्कुल जैसे ये हमारा 90 डिग्री का हो गया तो यहाँ बीचों बीच से काटते हैं तो यहाँ से आड़ी पट्टी निकलती है। ठीक है, आड़ी पट्टी निकलती है और उसी पट्टी का प्रयोग जो हमारे जो फैब्रिक है उसकी एज को कवर करने के लिए करते हैं। जैसे कि आप नेक लाइन पे अक्सर देखते होंगे कि इस तरह की पट्टी का प्रयोग किया जाता है। तो correct answer is option number C, forty five degree warp से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सूची एक को सूची दो में सुमेलित करें तथा दिए गए कूट को सही कूट का चयन करें। तो इसमें दिया गया है कि कौन सी प्रोटीन किसमें पाई जाती है, अंडे में, दूध में, गेहूँ में और मांस में। और आपके जो सूची टू के ऑप्शंस हैं, ग्लूटेन है, एविडिन है, केसिन है और कोलेजन। तो हम लोग कूट बाद में देखेंगे जब हम लोग अपना क्लियर कर लेंगे। तो ये क्या है, अंडा। अंडे में क्या पाया जाता है, एविडिन पाया जाता है। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर टू जो है वो एविडिन हो गया। ठीक, दूध में क्या पा, पाई जाने वाली प्रोटीन कौन सी है, केसिन है। तो केसिन यहाँ पर ऑप्शन नंबर थ्री पर है, तो ये थ्री हो गया। फिर गेहूँ में क्या पाया जाता है, ग्लूटेन पाया जाता है, तो ग्लूटेन नंबर वन पे है, तो यहाँ पर वन टू थ्री वन हमारा ये बन गया। और लास्ट में हमारा क्या बच रहा है, मांस। तो मांस के लिए कोलेजन का प्रयोग करेंगे, तो यहाँ पर चार, हाँ, यहाँ पर जो मांस में पाई जाने वाली प्रोटीन है वो कोलेजन है। तो टू थ्री वन फोर इस तरह से ये हमारा कूट बन गया। अब हम इसे देखेंगे कि किस ऑप्शन पर है, तो हम देख रहे हैं, देख पा रहे हैं ऑप्शन नंबर टू जो है हमारा बी जो है टू थ्री वन फोर वो करेक्ट आंसर होता है कि ये सुमेलित और उपस्थित तत्व जो है, उपस्थित जो प्रोटीन है वो ये होती है। अच्छा, अंडे में क्या पाया जाता है, एविडिन पाया जाता है। एविडिन, एविडिन जो है वो क्या है कि जो आपकी बायोटिन बाइंडिंग प्रोटीन है। क्या एविडिन जो है यह अंडे में पाई जाती है और यह बायोटिन बाइंडिंग प्रोटीन है और इसका जो ये कार्य करती है ये एग के, जो बर्ड्स के एग में पाई जाती है और उसमें क्या ये एंटीबायोटिक की तरह कार्य करती है बर्ड्स में। ठीक है, तो ये जो एविडिन है वो किस में पाई जाती है, ये आपके अंडे में पाई जाती है। ऑप्शन नंबर टू यहाँ पर जो है ये एविडिन के बारे में मैंने अंडे की प्रोटीन के बारे में आपको थोड़ा सा बताया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, वैक्यूम क्लीनर किस जिसके द्वारा गृहिणी को कम श्रम व शक्ति लगती है उसका भाग है। वैक्यूम क्लीनर का मैंने आपको सिद्धांत भी बताया था। क्या सिद्धांत है? चूषण के सिद्धांत पर वैक्यूम क्लीनर जो है वह कार्य करता है। सेफ्टी वॉल्व जो है आपका, ये तो हम जानते हैं प्रेशर कुकर में नोजल पंखा हो गया, कैबिनेट और चिल्ट्रे ये फ्रिज का पार्ट है और इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पर जो ये ऑप्शन बी है नोजल पंखा, वो किसका पार्ट है? वैक्यूम क्लीनर का पार्ट है। इस तरह से ऑप्शन नंबर बी हमारा करेक्ट हो जाता है। नेक्स्ट है हमारा मूल्यांकन की आवश्यकता होती है कार्यक्रम के अंत में, कार्यक्रम के प्रारंभ में, कार्यक्रम के दौरान एक बार, कार्यक्रम की प्रत्येक अवस्था पर। तो जो मूल्यांकन कैसा होना चाहिए? सतत मूल्यांकन होना चाहिए। तो अर्थात कार्यक्रम की प्रत्येक अवस्था पर मूल्यांकन होना चाहिए, जिससे कि कार्यक्रम निरंतर सुचारू रूप से चलता रहे। कार्यक्रम की प्रत्येक अवस्था पर निरीक्षण करते रहना चाहिए तथा समय-समय पर मूल्यांकन करते रहना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है परिवार नियोजन से लाभ। परिवार नियोजन से, फैमिली प्लानिंग से कि मतलब क्या आपको उससे लाभ, बेनिफिट क्या है? रोजगार में वृद्धि होगी, निर्धनता में कमी आएगी, जीवन स्तर में सुधार होगा या इनमें से सभी। तो यहाँ पर ये सारी चीजें परिवार नियोजन से इन सारी चीजों का लाभ होता है। ठीक है, तो यहाँ पर परिवार नियोजन परिवार को स्वस्थ एवं सुखी जीवन प्रदान करने में सहायक होता है। इससे परिवार के सदस्यों का स्वास्थ्य बना रहता है तथा घर में सुख समृद्धि रहती है। रोजगार में क्या होगा? हमारे वृद्धि होगी, रोजगार में भी वृद्धि होगी, निर्धनता में भी कमी आएगी और जीवन स्तर मतलब जो आपका वो है लिविंग स्टैंडर्ड है वो क्या हो जाता है? वो बढ़ जाता है, ऊंचा हो जाता है। नेक्स्ट है हमारा विकास का प्रतिमान ऐसा होता है जिसके बारे में भविष्यवाणी नहीं होती है, जिसके भविष्यवाणी होती है। शरीर के सभी भागों पर विकास एक सा होता है, प्रत्येक जन के लिए विकास की दर समान होती है। ऐसा बिल्कुल नहीं होता, प्रत्येक जन के लिए विकास की दर क्या होती है? समान नहीं होती बिल्कुल। और शरीर के सभी भागों पर विकास एक सा बिल्कुल नहीं। क्या सारी चीजें उतने ही अनुपात में बढ़ती हैं? नहीं, इसके बारे में भविष्यवाणी नहीं की जा सकती, ये भी गलत है। और गल, सही क्या है इसमें? ऑप्शन नंबर बी जो है, ऑप्शन नंबर बी जो है वो सही है। तो जिसकी भविष्यवाणी होती है, मतलब पहले से जिसके बारे में हम बता सकते हैं कि इस एज में बच्चा क्या करेगा, पलटना शुरू करेगा, फिर हाथ पैर चलाना शुरू करेगा, फिर उसके बाद बैठना स्टार्ट करेगा, बैठने के बाद खड़े होना शुरू करेगा, फिर थोड़ा-थोड़ा चलना शुरू करेगा और फिर दौड़ना शुरू करेगा। तो इसके बारे में भविष्यवाणी की जा सकती है, इसलिए यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी जो है वह हमारा करेक्ट हो जाता है। अब ये असर्शन रीजन का क्वेश्चन है, शारीरिक थकान तुलनात्मक रूप से अधिक कार्यभार अवधि में होने के अलावा अन्य स्थितियों में भी हो सकती है।
नापसंद कार्यभार निष्पन्न करना शारीरिक थकान का मुख्य कारण है, ठीक है। नापसंद कार्यभार निष् वो निष्पन्न मतलब अगर हमें कोई काम पसंद नहीं है और हमें उसको तब भी करना पड़ता है तो बिल्कुल शारीरिक थकान उसका कारण हो सकती है। तो यहाँ कूट में ए सही है परंतु आर आर गलत है, ए ए गलत है और आर सही है, और ए और आर दोनों सही है और आर ए का सही स्पष्टीकरण है, ए और आर दोनों गलत है, ठीक है। तो इस तरह से हम देखते हैं कि ये ये भी हमारा करेक्ट आंसर है। और शारीरिक थकान तुलनात्मक रूप से कार्यभार अवधि में होने वाली अन्य स्थितियों में भी हो सकती है, तो ये भी सही है और ये भी सही है, और इसका क्या जो वो आपने यहाँ पर स्पष्टीकरण दिया है वो भी सही है। तो इसलिए ए और आर दोनों सही है, आर ए का सही स्पष्टीकरण है, तो ऑप्शन नंबर एक हमारा करेक्ट हो जाता है। लंबा दिखने के लिए क्या करना चाहिए? चौकोर डिजाइन के वस्त्र उपयुक्त होते हैं, धारीदार डिजाइन के वस्त्र उपयुक्त होते हैं, बड़े डिजाइन के वस्त्र उपयुक्त होते हैं, या चौड़े बॉर्डर लाइन वाली साड़ी उपयुक्त होती है। तो लंबा दिखने के लिए कैसा धार, धारीदार डिजाइन के वस्त्र उपयुक्त होते हैं। जो क्या होती है, वर्टिकल लाइंस होती है, उससे क्या होता है, हाइट क्या होती है, थोड़ी इन्हेंस होकर के दिखती है। इस परिधान में वो देखने में क्या कैसे लगते हैं, लंबे लगते हैं। अगर छोटी और नाटी महिला है तो उसके लिए सबसे उपयुक्त यही होता है, और छोटे छाप वाले हल्के वस्त्र भी उनके ऊपर कैसे लगते हैं, अच्छे लगते हैं। समय प्रबंधन के औजार मतलब टूल्स पूछ रहा है कौन कौन से हैं। शिखर भार कार्यवक्र, दीवार घड़ी, कलाई घड़ी, दौड़ना, कंप्यूटर। तो समय प्रबंधन मतलब टाइम मैनेजमेंट के टूल्स कौन कौन से हैं। शिखर भार मतलब जिसको हम कहते हैं पीक लोड, और कार्यवक्र मतलब वर्क कर्व, ठीक है। तो कार्य का जो कर्व बनता है और शिखर भार, ये दो दो चीजें होती हैं। तो शिखर भार की बात अगर हम करें, जो पीक लोड का टाइम होता है, तो उसमें क्या होता है कि वह वो समय है जब जब अत्यधिक भार को निर्धारित किया जा सकता है। अत्यधिक कार्य का समय चाहे वह दिन भी हो सकता है, सप्ताह भी हो सकता है, महीना भी हो सकता है, और इस यह एक निश्चित समय समयावधि में नापा जाता है। जैसे पूरे दिन का जो सबसे ज़्यादा तेज़ी वाला टाइम, जैसे मॉर्निंग में जब उठते हैं तो बच्चों को स्कूल ले जाना, टिफिन ले जाना, फिर फिर खाना बनाना, सबका खाना पैक करना, फिर ऑफिस जाना, तो ये सब सबसे ज़्यादा पीक टाइम वही होता है, ठीक। तो कार्यवक्र, कार्यवक्र में मतलब, और कार्यवक्र में क्या होता है, कार्यवक्र में कि यह एक निर्धारित समय में कार्य के उत्पादन में परिवर्तन को दर्शाता है। मतलब कार्य के उत्पादन, कार्य का जो प्रोडक्शन हो रहा है उसमें क्या परिवर्तन, सुबह के समय कैसा कार्य हो रहा है, दोपहर में कैसा हो रहा है, आफ्टर लंच किस तरह का काम आ रहा है। जैसे आफ्टर लंच जो भी काम होते हैं उसमें शिथिलता देखी जाती है अपेक्षा की सुबह के कार्य में। कार्यकर्ता द्वारा किए गए कार्य की इकाई को की मात्रा दिए हुए समय में गिनी जाती है, जैसे प्रति घंटे प्रेस की जाने वाली चादरों की संख्या, मतलब एक घंटे में हम कितनी चादर प्रेस कर लेते हैं, सुबह में अगर करते हैं तो कितनी कर लेते हैं, दोपहर में करते हैं तो, और शाम को करते हैं तो, तो इससे पता चलता है। नेक्स्ट है हमारा किस प्रकार के परीक्षणों का मूल्यांकन आसान और विश्वसनीय है? निबंधात्मक परीक्षण, मौखिक परीक्षण, व्यवहारात्मक परीक्षण या वस्तुनिष्ठ परीक्षण। तो तो जो हमारा ये वस्तुनिष्ठ परीक्षण है वो क्या है? वो सबसे ज़्यादा क्या होता है, सबसे ज़्यादा रिलायबल है, ठीक है, सबसे ज़्यादा विश्वसनीय होता है। तो मूल्यांकन का सामान्य सामान्य जो अर्थ है उसका क्या मतलब है? आकलन करना। तो मूल्यांकन आकलन करने में किस प्रकार के परीक्षण का प्रयोग किया जाता है? सबसे ज़्यादा मतलब जिस पर विश्वास किया जाता है, सबसे आसान, तो वो कौन सा है? वस्तुनिष्ठ परीक्षण होता है। ऑप्शन नंबर डी हमारा करेक्ट हो जाता है। संख्याएं जो दो से कम उम्र के बच्चों की संरक्षता व देखभाल करती हैं उन्हें कहते हैं क्रेच, आंगन, बालवाड़ी, शिशु स्कूल या रिमांड घर। तो कौन सी जो संस्था है जो दो से कम उम्र के बच्चों की का संरक्षण करती हैं, उनका देखभाल करती हैं, तो ये जो संस्था है वो क्या है? वो क्रेच ऐसी संस्था है। ये संस्थाएं सरकार द्वारा चलाई गई योजनाएं हैं जिसमें गरीब माँ बाप अपनी रोजी रोटी कमाने के लिए घर से बाहर जाते हैं और अपने बच्चों को घर की बजाय इस संस्था में छोड़ देते हैं तथा फिर शाम को ले लेते हैं। क्रेच जो होता है वह एक से तीन वर्ष के शिशुओं को देखभाल के लिए एक सार्वजनिक स्थान है। यहाँ शिशुओं का पालन पोषण किया जाता है। और जो ये बालवाड़ी है, बालवाड़ी में ढाई ढाई वर्ष से लेकर के छः वर्ष के बच्चों की देखभाल की जाती है। अच्छा, रिमांड घर क्या होता है? रिमांड घर बारह से अट्ठारह वर्ष के जो बच्चे होते हैं उसमें इसको सुधार गृह भी कहते हैं। जैसे चोरी करना, झूठ बोलना, इन तरह की आदतों के लिए इसका रिमांड घर का प्रयोग किया जाता है। ठीक, अगला है यहाँ पर हमारा creche option number A correct हो गया है। अगला प्रश्न है, तीन मूल रंगों के अंतर्गत कौन से तीन रंग आते हैं? कौन सा है जो कि तीन मूल रंग हैं, जो प्राइमरी कलर्स हैं वो कौन कौन से हैं? तो नारंगी, हरा, पीला, पीला, नीला, पीला, लाल, हरा, लाल, बैंगनी, गुलाबी, नारंगी और हरा। तो हमारा जो ये, ये कलर है वो कौन सा है? रेड है हमारा, यहाँ पर हमारा ब्लू है और यहाँ पर क्या है? येलो है। तो यहाँ पर रेड, ब्लू और येलो, तो यहाँ पर रेड हो गया, ब्लू हो गया और येलो हो गया। तो ऑप्शन नंबर बी जो है ये प्राइमरी कलर है। नेक्स्ट है, गृह परि गृह परिचारिका के कार्य कौन से हैं? रोगी को स्नान कराना, रोगी को समय पर दवा देना, रोगी का समस्त जानकारी चिकित्सक को देना, उपयुक्त सभी। तो गृह परिचारिका जो है उसका कार्य क्या होता है? उपयुक्त सभी। गृह परिचारिका का रोगी को स्नान कराना भी होता है, रोगी को समय पर दवा देना भी होता है और रोगी समस्त जानकारी चिकित्सक को देना होता है। तो ऑप्शन नंबर डी जो है वह करेक्ट हो जाता है। शरीर के टिश्यू में पानी के जमा होने को कहते हैं पेलाग्रा। मतलब टिश्यूज में हमारे वो क्या होता है, पानी एडिमा एक तरह से जो हो जाता है उसको क्या कहते हैं, पेलाग्रा, ऑप्शन नंबर ए। दूसरा स्कर्वी, तीसरा एडिमा और चौथा ऑस्ट्रोमलेशिया। तो वह स्थिति क्या कहलाती है, एडिमा की स्थिति कहलाती है, जब टिश्यूज में पानी भर जाता है और उसी के साथ में पानी भरने के साथ साथ में क्या होता है, स्किन बिल्कुल पतली हो जाती है और पूरी बॉडी स्वेल कर जाती है। और यह किसकी कमी से होता है, यह प्रोटीन की डिफिशियंसी से होता है। प्रोटीन की कमी से क्या हो जाता है, सूजन हो जाती है। शरीर की सभी कोशिकाओं एवं ऊतकों में पानी भर जाता है। सूजन की मात्रा प्रोटीन की कमी, कमी एल्ब्यूमिन की कमी नमक व जल पर निर्भर करती है। सूजन सबसे पहले पंजों एवं पैरों में आती है। सूजन के कारण बच्चा तंदुरुस्त दिखता है, हाथ पांव मोटे मोटे फूले से दिखाई देते हैं। नेक्स्ट है हमारा मार्थंडम योजना प्रारंभ की गई। मार्थंडम योजना कहाँ प्रारंभ की गई? डॉक्टर स्पेंसर हेच के द्वारा, सॉरी किसके द्वारा प्रारंभ की गई? या डॉक्टर स्पेंसर हेच के द्वारा, एफ एल ब्राने के द्वारा, आर एन टैगोर के द्वारा या गांधी के गांधी जी के द्वारा। तो ये मार्थंडम योजना जो है या कब, या डॉक्टर स्पेंसर हैच के द्वारा सन 1928 में प्रारंभ की गई। तो नोट कर सकते हैं इसका ईयर भी सन 1928 में प्रारंभ की गई। कब की गई? 1928 में। और यह कैसी है? ग्रामोत्थान की एक अराजकीय योजना है। नेक्स्ट है, यह राजस्थान के एक प्रसिद्ध रंगाई विधि है। स्टॉक रंगाई, डोप रंगाई, बंधेज रंगाई या पेड़ रंगाई। तो राजस्थान की हम सभी जानते हैं प्रसिद्ध रंगाई कौन सी है, या बंधेज रंगाई है। टाई एंड डाई की बात हो रही है यहाँ पर। और बाँध के वस्त्र को रंगने की कला को बंधेज या बांधनी भी कहा जाता है। इस विधि का अत्यंत सुंदर, आकर्षक एवं उत्कृष्ट नमूने से युक्त वस्त्र तैयार किए जाते हैं। बांध कर रंगने वाली विधि में पहले वस्त्र पर नमूना बना लिया जाता है। इसके बाद अंकित नमूनों को कसकर अंकित नमूनों को कसकर बांध दिया जाता है ताकि इसके भीतर रंग प्रवेश न कर सके और शेष स्थानों पर रंग चढ़ जाए। नमूने के अनुसार इन्हें दो या दो से अधिक रंगों में बनाया जाता है। तो रैया राजस्थान की प्रसिद्ध रंगाई कौन सी है? बंधेज रंगाई है। किसी पद्धति में संचार कार्यकर्ता किसी वस्तु के व्यवहार के तरीके बताता है। कौन सा है? किसी पद्धति के संचार में, मतलब कोई पद्धति, कोई मेथड है, उसको कम्युनिकेशन कम्युनिकेट करना है किसको? एक्सटेंशन वर्कर को, कि तो वह कौन से व्यवहार एवं तरीके बताता है? पद्धति प्रतिपादन या परिणाम प्रतिपादन, दोनों ए बी और इनमें से कोई नहीं। तो मैंने आपको बताया कि जब भी किसी वस्तु, किसी चीज़ को, पद्धति को अगर बताना है तो वहाँ पे दो प्रकार का प्रतिपादन किया जाता है। एक हमारा पद्धति प्रतिपादन है, दूसरा परिणाम। मतलब एक, एक में हम मेथड डिमॉन्स्ट्रेशन ये किस प्रकार से हुआ और एक में पूरा पूरा सीधे रिजल्ट हम ला करके बता देते हैं।
कि किसी कोई भी वस्तु है उसका प्रयोग करने से किस प्रकार के परिणाम आपको प्राप्त होंगे। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी जो है वह ए और बी दोनों होता है। नवोदय विद्यालय निम्न में से किसके लिए खोले गए? ग्रामीण छात्रों के लिए, ग्रामीण प्रबुद्ध छात्राओं के लिए, नगरीय छात्राओं के लिए, इनमें से कोई नहीं। तो नवोदय विद्यालय किन में? ग्रामीण प्रबुद्ध छात्राओं के लिए खोले गए। ठीक है, तो जो नवोदय, यह सरकार द्वारा चलाई गई एक योजना है जो ग्रामीण प्रबुद्ध छात्रों के लिए, मतलब ग्रामीण मेधावी छात्रों के लिए एक कॉम्पिटिशन होता है, उसके थ्रू बच्चे उसमें जाते हैं। अगला है, कार्य व्यवस्था को प्रभावित करने वाला सबसे महत्वपूर्ण कारक है योजनाबद्ध होकर कार्य करना, परिवार के सदस्यों का सहयोग, परिवार के सदस्यों का व्यवहार, परिवार की आय। तो यहाँ पर योजनाबद्ध होकर कार्य करना कार्य व्यवस्था को प्रभावित करने वाला सबसे महत्वपूर्ण कार्य है। जब भी हम किसी चीज़ का मैनेजमेंट करते हैं तो उसमें बहुत इंपॉर्टेंट होता है कि पहले से हम प्लानिंग के साथ जाएं। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए जो है वो बिल्कुल आपका करेक्ट हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार योजना किस पंचवर्षीय योजना के समय प्रारंभ की गई? तो राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार योजना जो है आपकी चौथी पंचवर्षीय योजना, पांचवी, छठी या सातवीं। तो राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार योजना छठी छठी पंचवर्षीय योजना के साथ चलाई गई। कोलेस्ट्रम में उपस्थित लौह तत्व युक्त प्रोटीन है। जो कोलेस्ट्रम में माँ का पहला दूध जो है वो उसमें क्या उपस्थित लौह तत्व युक्त प्रोटीन कौन सा है? लैक्टोफेरिन है, हीमोग्लोबिन है, मायोग्लोबिन है या ट्रांसफेरिन है। तो यहाँ पर जो है ये ऑप्शन नंबर बी जो हीमोग्लोबिन है वह करेक्ट हो जाता है। तो <clears throat> ये प्रसव के बाद पहले दो तीन दिनों तक स्तनों से निकलने वाला पीले गाढ़े रंग का पदार्थ को क्या कहते हैं? कोलेस्ट्रम कहते हैं। और यह प्रोटीन और विटामिन ए से पर परिपूर्ण होता है। किससे? प्रोटीन और विटामिन ए से परिपूर्ण होता है और इसमें संक्रमण विरोधी कारक भी होते हैं। पहले कुछ महीनों में यह शिशु को कई संक्रामक रोगों से लड़ने की शक्ति देता है और यह पाचक एंजाइमों का भी विकास करता है। अतः यह अति आवश्यक है कि नवजात शिशु को जन्म के एक घंटे के अंदर कोलेस्ट्रम पिलाया जाए। तो ये पहला जो है आपका हीमोग्लोबिन जो है, ये कोलेस्ट्रम में उपस्थित लौह तत्व युक्त प्रोटीन कौन सा है? हीमोग्लोबिन है। तो हीम तो हम जानते ही हैं, आयरन है और ग्लोबिन क्या है? प्रोटीन होता है। नेक्स्ट है, बाल मनोवैज्ञानिक व वैज्ञानिक अध्ययन है। बाल मनोविज्ञान व वैज्ञानिक अध्ययन है जो व्यक्ति के विकास के अध्ययन गर्भकाल के प्रारंभ से किशोरावस्था की प्रारंभिक अवस्था तक है। यह किसने कहा है? मतलब यह फिर से परिभाषा आ गई। अब इसको हम देखेंगे किसकी परिभाषा है। ठीक है, यह अध्ययन गर्भकाल के प्रारंभ से किशोरावस्था की प्रारंभिक अवस्था, ये कीवर्ड है क्रो एंड क्रो का, याद करने के लिए आप इसको पकड़ लें। जेम्स ट्रेवर एच जे आई से क्रो क्रो और क्रो और ई बी हॉलॉक। तो यहाँ पर जो करेक्ट आंसर होता है option number C Crow and Crow यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाता है। घर का सारा कूड़ा कचरा जमा होना चाहिए कूड़ेदान में, रसोई के कोने में, घर के बाहर, इनमें से आ, कोई नहीं। तो जो घर का सारा जो कूड़ा कचरा है वो कहाँ पर जाना चाहिए? डस्टबिन में जाना चाहिए। कूड़ेदान दो तरह का कूड़ेदान भी अब दो तरह का रहता है, एक ग्रीन कलर का और ब्लू कलर का। तो जो गीला कचरा है वो किसमें जाता है? आपका ग्रीन वाले में, ठीक है। और सूखे कचरे के लिए ब्लू डस्टबिन का प्रयोग किया जाता है। तो इस तरह से डस्टबिन का कलर भी कभी-कभी पूछ लेता है, तो आप इसको बता सकते हैं। इसी के साथ आज का हमारा ये सेशन खत्म होता है। जुड़े रहिए हमारे साथ 2000 प्रश्नों की श्रृंखला में, प्रश्न यहीं से आएंगे। Okay, bye.